ये काफ़ी स्टूडेंट के मैसेज आ रहे हैं कि सर आ, मेरे कई कारणों से पढ़ाई नहीं हो पाई या सिलेबस कंप्लीट नहीं हो पाया हमारे कॉलेज में, जिसके चलते हमारी प्रिपरेशन अच्छे से नहीं हो पाई। तो कोई अपने अन्य अन्य कारणों से ये बता रहे हैं कि हम फेल हो जाएंगे, इसीलिए कृपया करके सर कुछ ऐसे important question मुझे बता दें ताकि एग्ज़ाम में हम पास हो जाएं। तो अब मैं भी एक इंसान हूँ और इंसान होने के नाते मैं उन सभी स्टूडेंट का दर्द समझ सकता हूँ। तो मैंने कोशिश की है कि ये सात most important question pharmaceutics two के हैं जो आपके एग्ज़ाम में आने की पूरी संभावना है और आप इसको ज़रूर प्रैक्टिस करके जाएं और अगर आप ये कर लेते हैं तो आप ज़रूर पास हो जाएंगे। और इसके आंसर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहाँ मिल जाएगा और आपको यूट्यूब चैनल के साथ साथ Pharmacy Gyan का एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर है वहाँ भी मिल जाएगा। तो आप जल्दी से इन क्वेश्चन को ज़रूर देख लें। तो ये वो सात important question है, मोस्ट important question जो आपके एग्ज़ाम में आने की पूरी संभावना है। चलिए जानते हैं बारी बारी से। पहला क्वेश्चन है define mixture and draught, give advantage and disadvantage of mixture, write classification of mixture, give preparation of simple mixture. इसके आंसर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर मिल जाएंगे। दूसरा क्वेश्चन है वाटर डिफ्यूजिबल सॉलिड, यानी डिफ्यूजिबल सॉलिड क्या है और उसके मेथड ऑफ प्रिपरेशन के बारे में लिखना है डिफ्यूजिबल सॉलिड के बारे में। इसका आंसर भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है what is emulsion, write classification of emulsion with example. इसका आंसर भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चौथा क्वेश्चन है क्लासीफाइंग इमल्सिफाइंग एजेंट, यानी इमल्सिफाइंग एजेंट को क्लासीफाई करना है और उसके प्रिपरेशन के मेथड को बताना है। पांचवा क्वेश्चन है कि आपको केकिंग ऑफ इमल्सन के बारे में लिखना है, साथ ही साथ वेट गम और ड्राई गम मेथड के बारे में आपको बताना है। छठा है डिफाइन द फॉलोइंग, यानी और या शॉर्ट नोट्स लिखना है इन सभी के बारे में। तो इनमें है पहला एलिक्सर या सिरप, दूसरा है गार्गलिस, तीसरा है माउथ वॉशेस, चौथा है थ्रोट पेंट, उसके बाद है पांचवा डॉचेस है, उसके बाद नेक्स्ट है पोसोलॉजी, उसके बाद कॉस्मेटिक है और लास्ट में है प्रिस्क्रिप्शन। ये इंपॉर्टेंट है जिनके बारे में आपको शॉर्ट नोट्स लिखना है या डिफाइन करना है। और अंतिम क्वेश्चन है explain the following with suitable example. पहला है ईयर ड्रॉप, दूसरा है नेसल ड्रॉप, तीसरा है लिनिमेंट्स, चौथा है लोशन, पांचवा है सस्पेंशन, छठा है ऑइंटमेंट, सातवां है जेलिस, आठवां है सपोजिटरीज, नौवां है पाउडर्स और दसवां है पेरेंटल्स। ये मोस्ट important question है, एग्जाम में आने की पूरी संभावना है। इसके आंसर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और प्ले स्टोर में जो एप्लीकेशन है Pharmacy Gyan का वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, आप उसे ज़रूर डाउनलोड करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।